Hello friends, welcome to Centum Academy YouTube channel. तो आज हम आपके सामने लेके आए हैं सीक्वेंस एंड सीरीज का एक सवाल in the series of art of problem solving. तो दोस्तों आइए सबसे पहले इस सवाल को देखते हैं। इस सवाल में पूछा क्या गया है। In the sum of first n terms of an AP is three n square minus two n, then we have to find the value of a summation. और समेशन दोस्तों देखने में काफ़ी ही खौफनाक लग रहा है क्योंकि इसके डिनोमिनेटर के टर्म्स एस के टर्म्स में दिए गए हैं जो कि शायद आपको स्केयर करें। तो चलिए सबसे पहले हम इस डिनोमिनेटर को डीपली समझते हैं कि डिनोमिनेटर में है क्या, क्या ये सिंप्लीफाई हो सकता है। तो डिनोमिनेटर का टर्म आइए हम कुछ इस प्रकार से लिखते हैं। तो मैंने S n S n plus two को S n S n plus one के साथ क्लब कर दिया है। तो मैंने क्या किया दोस्तों, मैंने इस टर्म को इस टर्म के साथ क्लब कर दिया है। ठीक है, आपको दिख पा रहा होगा मैंने येलो से इसको सर्कल किया हुआ है। और जो बचे हुए टर्म है S n minus one S n plus one, उसको मैंने क्लब किया है S n minus one S n plus two के साथ। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट टर्म में अगर आप एस एन कॉमन लोगे तो आपको S n plus two minus S n plus one मिलेगा। और यहाँ पे अगर आप minus S n minus one common लोगे तो आपको S n plus two minus S n plus one मिलेगा। ठीक है, जाहिर से तौर पे ये फैक्टराइजेबल है, जाहिर से तौर पे ये फैक्टराइजेबल है और फैक्टराइज करने पे आपको मिलता है ये एक्सप्रेशन, राइट। चलिए तो डिनोमिनेटर का <clears throat> तो चलिए डिनोमिनेटर को हम लोगों ने सिंप्लीफाई कर लिया। यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ डी आर सिग्निफाइंग डिनोमिनेटर। ठीक है, तो दोस्तों S n minus S n minus one ये एक्चुअली होता क्या है, ये होता है आपका nth term of the given series. ठीक है, तो आपका जो nth term है इस पर्टिकुलर एपी का वो हो जाएगा आपका S n minus S n minus one. तो निकालेंगे कैसे, बहुत सिंपल सी बात है। तो एस एन ऑलरेडी हमें दे रखी गई है three n square minus two n, तो एस एन माइनस वन क्या होगा, three n minus one square minus two n minus one, correct. तो आइए इनका डिफरेंस ले लेते हैं। तो टी एन हो जाएगा three n square minus two n minus three times n minus one square minus two times n minus one. ठीक है, ऑन सिंप्लीफिकेशन दोस्तों ये आपको मिलेगा six n minus five, six n minus five, correct. तो ये हमारा हो गया nth term of the given arithmetic progression, right. उसी प्रकार से उसी प्रकार से यहाँ पे मैं नाउ लिख देता हूं क्योंकि अलग सा स्टेटमेंट है। उसी प्रकार से आपका S n plus two उसी प्रकार से आपका S n plus two minus S n plus one हो जाएगा क्या? सिंपल, आप एन की जगह पे एन प्लस टू रख दें, करेक्ट। तो ये हो जाएगा सिक्स एन प्लस सेवन, ठीक है। तो हमारा जो समेशन है दोस्तों, मान लीजिए कि हमारा समेशन चल रहा है टी डैश आर पे, तो वो जो टर्म हमारे पास था उसको हम लोग टी डैश आर कहते हैं। देखिए यहाँ पे डाई क्वेश्चन में देखिए, ये जो पूरा टर्म है, ये जो पूरा टर्म है जिस पे मैं बॉक्स लगा रहा हूँ, ये पूरा टर्म मान लीजिए टी डैश आर है, ठीक है। तो ये टी डैश आर क्या है फाइनली? ये टी डैश आर है हमारा twenty one upon six n minus five times six n plus seven, okay. R is going from one to infinity. तो दोस्तों ऐसे प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम एक मेथड यूज करते हैं जिसको हम लोग वी एन मेथड कहते हैं। सो वी एन मेथड क्या है? V N method is a special form of method of difference, जहां पे हम आरथ टर्म को ब्रेक करने की कोशिश करते हैं as a difference of two consecutive terms in terms of r. मैं फिर से रिपीट करना चाहूंगा, जहां पे हम आरथ टर्म को ब्रेक करने की कोशिश करते हैं as a difference of two consecutive terms in terms of r. तो आइए उस प्रयत्न में इसको ब्रेक करने की कोशिश करते हैं। तो 21 बाय, तो 21 को तो सबसे पहले मैं बाहर कर लेता हूं, और 1 by six n minus five minus six n plus seven. दोस्तों ये मैंने लीप ऑफ फेथ लिया है, इससे हम जरूरी नहीं है हमारा टर्म आ जाए, बट इससे आप देखोगे कि ऊपर 12 बन के आएगा, ठीक है। तो आप डिवाइड कर सकते हो यहाँ 12 के साथ, ठीक है। आप खुद से भी कंफर्म कर सकते हो कि this will be your rth term of that given sequence. तो दोस्तों यहाँ पे हम r की वैल्यू धीरे धीरे पुट करना चालू करेंगे। जब 1 पुट करते हैं तो हमें मिलता है, हमें मिलता है 1 by one minus one by thirteen. जब आप 2 पुट करते हैं तो हमें मिलता है one by one by seven minus one by nineteen. जब आप 3 पुट करते हैं तो आपको मिलता है one by thirteen minus one by twenty five etcetera, ठीक है। अब हमको एक्चुअली सम करना है इन्फिनिटी तक, हमें सम करना है इन्फिनिटी तक, तो हमें लिखने की ज़रूरत नहीं है बाकी सारे टर्म, बट एक पैटर्न मैं चाहूँगा कि आप सब ऑब्जर्व करें। यहाँ से चलिए 4 की वैल्यू पुट करते हैं। 4 पर पुट करने पे हमें देखते हैं क्या मिल के आता है। 4 पुट करने पे हमें मिलेगा दोस्तों one by nineteen minus one by thirty one, ठीक है। चलिए ये, ये क्रम चलता जाएगा इन्फिनिटी तक। अब दोस्तों बहुत ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे एक पैटर्न मैं चाहूँगा कि आप लोग ऑब्जर्व करें। जैसे आप सबको ऐड करोगे, जैसे आप सबको ऐड करने जाओगे तो ऐड करने पे क्या होगा, ये सारे टर्म्स कटते जाएंगे, ये सारे टर्म्स कटते जाएंगे, ठीक है। और इतना ही नहीं, कटते कटते आपको इतना टर्म्स कट जाएंगे कि आपको सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ ये दोनों टर्म्स ही बच पाएंगे। ठीक है, तो आपको one plus one by seven term ही बच पाएगा, बाकी सारे के सारे टर्म दोस्तों अलविदा कह के चले जाएंगे। तो देखते हैं फाइनली रिजल्ट क्या आता है। This is eight by seven. तो चलिए दोस्तों उसको सिंप्लीफाई करते हैं। This is three, this is four and this is two. तो what happens, sum till infinity comes out to be two. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है two, which is option number, option number देखते हैं, ऑप्शन नंबर ए, ए इसका सही जवाब है। तो दोस्तों आपने देखा कि एक सीमिंगली डिफिकल्ट प्रॉब्लम को हम लोगों ने कैसे आसानी से ब्रेक करके, सिंप्लीफाई करके यहाँ पे सॉल्व किया। तो लर्निंग यहाँ पे ये थी आपकी वी एन मेथड। ये मेथड आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है JEE प्रिपरेशन के लिए। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you so much for watching, keep learning and stay safe.